नमस्कार दोस्तों, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ पकौड़े चाट। ये चाट की रेसिपी बहुत ही टेस्टी होती है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। पकौड़े आपने बहुत खाए होंगे, पर इस तरीके की पकौड़े चाट बना के खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है ये चाट। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं रेसिपी को। यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल लिया है, उसमें 1 कप besan डाल दिया है। besan आप कोई भी ले सकते हैं, थोड़ा मोटा या पतला, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद मैं डाल देती हूँ इसमें थोड़ा सा नमक। नमक थोड़ा ही डालना है, बहुत ज़्यादा नमक ना डालें। 1 पिंच हींग ऐड कर दी है मैंने और थोड़ी सी छोटे चम्मच से आधी चम्मच हल्दी डाली है। उसके बाद मैंने डाला है 1 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो इसे लाल मिर्च को स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका बैटर बनाएंगे। अगर हम पानी एक बार बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो हमारा जो बैटर है वो पतला हो जाएगा, इसलिए कभी भी आप जब पकौड़ों का बैटर बनाएं तो थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालें। तो यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ और बिल्कुल अच्छे से फेंट लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना हो। और यहाँ पे मैंने 1 पिंच मीठा सोडा डाला है और अब हमारा बैटर परफेक्ट तैयार है। तो मैं इसमें डाल देती हूँ कढ़ाई में ऑयल और कढ़ाई को गैस पे रखा हुआ है। गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया है। तेल के हीट होते ही मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर लिया है। उसके बाद इस तरीके से चम्मच से उठा के थोड़ा-थोड़ा सा बैटर हम इस कढ़ाई में डालते जाएंगे। जो हमारी पकौड़ा चाट बनती है उसके पकौड़े हम छोटे-छोटे बनाएंगे। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि थोड़े बड़े पकौड़े बनाएं तो बड़े भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से जितने आ जाएंगे उतने डाल देंगे। हमने यहाँ पे मीठे सोडे का यूज़ किया है, इसलिए पकौड़े जो हैं बिल्कुल फूले फूले और सॉफ्ट बन रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से। और मैं अब इन्हें निकाल लूँगी। बहुत बढ़िया पकौड़े बनके तैयार हो गए हैं और सेम प्रोसेस रहेगा, दोबारा से भी हम इसी तरह से तल लेंगे। और जैसे ही पकौड़ों का कलर गोल्डन होने लगे हल्का सा, तो हमें पकौड़ों को अलट पलट के अच्छे से दोनों साइड से सेकने के बाद निकाल लेना है। यहाँ पे देखिए थोड़ा-थोड़ा मैं फिर से डाल रही हूँ और बस होते ही हम इसे भी निकाल लेंगे। इस तरीके से अच्छे से चला लेंगे।
और अब यहाँ पे हमारा जो पकौड़ा है वो तैयार है, तो हम निकाल लेते हैं। बाकी का बचा हुआ भी मैं इसी प्रोसेस से सेक लूँगी, यानी तल लूँगी। अब यहाँ पे हमारे पकौड़े एकदम सॉफ्ट बन के तैयार हैं। आपके पकौड़े अगर थोड़े हार्ड हों तो आप इसे थोड़ा सा पानी में डिप करें और उसे निचोड़ के फिर पकौड़ा चाट के लिए प्लेट में लगाएं। पर जो ये मैंने पकौड़े बनाए हैं बहुत ही सॉफ्ट हैं, इन्हें पानी में डालने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसे ही जैसे हम थोड़ा सा दही डालेंगे तो थोड़े से और सॉफ्ट हो जाएंगे। और यहाँ पे देखिए मैं प्लेट में लगा देती हूँ इन पकौड़ों को, क्योंकि अब हमें चाट बनानी है पकौड़ा चाट, तो मैंने लगा दिया है। यहाँ पे मैंने दही लिया है, दही को बड़े अच्छे से मैंने फेंट लिया है और ऊपर से डाल देंगे दही इस तरीके से। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने दही ऐड कर दी है, अच्छे से कोट करेंगे। थोड़ी सी दही मैंने रख ली है, जब बाद में पकौड़ा चाट बना लेंगे उसके ऊपर से गार्निश करूँगी। तो इसे एक साइड में रख देते हैं। यहाँ पे मैंने ली है इमली की खट्टी मीठी चटनी। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। अगर आपको imli ki chatni तुरंत बनानी हो तो आप थोड़ा सा इमली का पल्प लें, उसमें डालें थोड़ी सी चीनी, थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा Kala namak और उसे एक बार बॉयल कर लें। यहाँ पे देखिए उसके बाद मैंने ग्रीन चटनी डाली है, यानी धनिया की जो चटनी बनती है। यहाँ पे मैंने धनिया, अदरक, हरी मिर्च और नमक डाल के धनिया की चटनी बनाई है, उसे हम ऊपर से गार्निश कर लेंगे। इतनी सारी चटनी वगैरह के साथ बहुत ही यम्मी चाट बनती है। और अब मैंने डाल दिया है भुना पिसा jeera powder, यानी भुने हुए जीरे का पाउडर डाला है मैंने। और इसके ऊपर से डाल देंगे चाट मसाला और Kala namak. ये दोनों चीज़ों ऐड चीज़ों को ऐड कर दिया है मैंने। और अब मैं डाल दूंगी लाल मिर्च का पाउडर। आपको तीखा पसंद है तो लाल मिर्च डालें, नहीं तो लाल मिर्च स्किप कर दें। और अब मैंने सर्व कर लिया है पकोड़ा चाट को।